हाई फ्रेंड्स असलाम अलेकुम यूर वाचिंग टेकनिकल बाजवा एंड आए मसगर अली आज की इस वीडियो में कंपैरजन करने जा रहे हैं सैमसेंग गलेक्सी जैसिक्स प्लस एंड नोकिया 3.1 प्लस का देखेंगे इन दोनों फॉन्स में क्या हैं से फीचर्स कौन सा आपके लिए बैस्ट वीडियो को अगर आपने मारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लिए चैनल को सब्सक्राइब बैल आइकन पर क्लिक कर दीजिए लेटर सब्देर्स वीडियो सबसे पहले हासल करने के लिए तो सबसे पहले बात करेंगे दोनों फॉन का frame तो frame J6 का में मिलता है shining plastic तो यहां 3.1 plus में जो frame मिलता है वो हमें aluminium मिलता है तो यहां हम देख सकते हैं जो comfort हमें phone लग रहा है back side पर तो वो Nokia 5.1 plus लग रहा है look and design में यहां जो सबसे अच्छा phone मुझे लग रहा है वो J6 plus लग रहा है क्योंकि यहां जो है इसमें back side पर glass में design देख सकते हैं आप तो काफी अच्छा लग रहा है लेकिन 3.1 plus भी काफी अच्छा लग रहा है made finish है काफी interesting phone लग रहा है फोंस में में देख सकते हैं dual camera setup मिलता है 13 plus 5 megapixel में दोनों फोंस में dual camera मिलता है दोनों ही phones में J6 plus में जो focus मिलता है first camera में वो 1.9 मिलता है Nokia 3.1 plus में जो camera में focus मिलता है first camera में 2.0 मिलता है focus में तो यहां थोरा सा difference है लेकिन देखेंगे और feature हैs phone के तो बोथ phones 3GB RAM and 32GB internal storage दोनों फोंस में LED flash मिलता है J6 plus में side fingerprint मिलता है and Nokia 3.1 plus में back side fingerprint मिलता है दोनों फोंस में जो charging USB मिलती है दोनों ही phones में 2.0 micro USB मिलती है तो यहां में C type के वोल दोनों फोंस में नहीं मिलती and fast charging भी हमें दोनों फोंस में नहीं मिलती जो यहां थोड़ी सी fast charge करेगा वो Nokia 3.1 plus बहतर charge करेगा J6 plus से दोनों फोंस में फोंस में Fully View Display में मिलते हैं दोनों फोंस में Nauts Technology तो नहीं मिलती लेकिन हम देख सकते हैं दोनों फोंस का display जो वो same ही है and उसके बाद front पर आप देख सकते हैं दोनों फोंस के camera में नज़र आएगा दोनों फोंस में 8 Megapixel camera दिया गया है एंड उसके बाद हम देख सकते हैं Sensor, Air Speaker एंड डिस्प्ले के अगर बात की ज़ाए दोनों फोन्स के तो 6.0 इंचिस का दोनों ही फोन्स में सेंँ साइस का डिस्प्ले दिया गया IPS LCD दी गया दोनों फोन्स में एंड उसके बाद आप देख सकते हैं कलर्स दोनों फॉन्स में तो कलर्स भी हमें दोनों ही फॉन्स में बहतर नजर आएंगे यहां इन साइज में यहां जो बड़ा फॉन है वो जे सिक्स प्लस है ज्यादा ओवर साइज दिया गया है जे सिक्स प्लस में जो प्रोसेसर में आगए वो 3.1 प्लस है Nokia 3.1 प्लस में जो प्रोसेसर दिया गए वो MediaTek का Helio P22 जो के latest software बनाया गया है 12 nanometer पर और उसके बाद हमें जो प्रोसेसर मिलता है J6 Plus में वो Snapdragon 425 मिलता है जो के बहुती slow प्रोसेसर है तो प्रोसेसिंग में यहां मैं आपको बताना चाहूंगा Nokia 3.1 प्लस का जो प्रोसेसर है वो काफी fast होगा J6 Plus से J6 Plus जो है वो 1.4 quad core पर काम करेगा एंड उसके बाद हम देख सकते हैं जो 3.1 प्लस है वो 2.0 octa core पर काम करेगा लेकिन यहां जो प्राइज की बात की जाए अगर दोनों फोन्स के तो प्राइज यहां जो दी गए J6 Plus में वो 32,999 रुपीज दी गए यह पाकिस्तान में official और उसके बाद डालर्स में अगर बात की जाए दोनों फोन्स के प्राइज की तो डालर्स में 3.16 डालर्स जो है J6 Plus की प्राइज दी गई है तो यह मैं समझता हूँ काफी हाई प्राइज दी गई है 3.1 Plus की जो प्राइज दी गई है वो 24,950 रुपीज दी गई है यह पाकिस्तानी रुपीज और डालर्स में इस फोन की प्राइज जो है वो 239 डालर्स दी गई है तो प्राइज में मैं समझता हूँ यहां जो है मुझे जो 3.1 प्लस बहुत ही अच्छा लग रहा है तो प्राइज के साफ से स्पेसिफिकेशन के लहाज से यहां जो है नोकिया 3.1 प्लस आगे है वीडियो रेजलेशन जो है यहां तकरीबन सेम है 720 x 1440 जो है वो 3.1 प्लस की है एंड जेशिक्स प्लस की रेजलेशन है वो 720 x 1480 तो रेजलेशन का कोई ज़्यादा फरक नहीं दिया गया दोनों फोंस की बैटरीज की बात की जाए तो यहां सेमसंग जेशिक्स प्लस में जो बैटरी दी गई है वो 3300 एमेज की बैटरी दी गई है नोकिया 3.1 प्लस में जो बैटरी दी गई है वो 3500 एमेज की बैटरी दी गई है तो बैटरी में भी यहां नोकिया आगे है के ल हाज से दिए कि लिए बेस्ट रहेगा ने डेख सकते दोनों फंस का फिंगर-प्रेंट करतें तो फिंगर-प्रेंट यहां जो है फिंगर-प्रेंट का कमाल है बहुत ही फॉस्ट वर्किंग दी गई एर सेमसंग जे-शिक्स plus में आपको जो शार्प नजर आएगा रजल। जो मिलेंगी बलर की वो आपको जे G6+, में मिलेगी लेकिन जो यहाँ पिकसच में जो अच्छा रिजल दे रहा है वो 3.1 प्लस का الشार्प रिजल देख सकते हैं कलैरास बैक साइड पर आप देख सकते हैं G6 में अपको मिलेगी एन उसके बाद आप देख सकते हैं फ्ररंट कैमरा में तो दोनों फॉंस का 8 मेकापिक्सल कैमरा है लेकिन फ्रंट साइड में यहां जो कलेरंस मुझे नज़र आ रहे है ज्यादा वो 3.1 प्लस में है तो Nokia यह फ्रंट कैमरा में भी आगे है दोनों फॉन्स के बारे में आपको यही रिक्मेंट करना चाहूंगा कि यहां जो है प्राइज के हिसाब से अगर आप पैसे बचाना चाहते हैं तो 3.1 प्लस आपके लिए बेस्ट है यहां आपको कैमरा भी तक्रीमा अच्छा मिलेगा तो आपकी क्या राया है कमेंट्स के जरीए में जरूर बताएगा इस फून के बारे में आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट्स और शेयर भी कर दीजिएगा मैं नेक्स्ट वीडियो के लिए चाहता हूँ मैं आपसे अजाज़त अल्ला हाफिज पाकिस्तान जिन्दाबाद